हेलो फ्रेंड्स, knolage runner में आप सभी का स्वागत है। ज़िंदगी में जीत और हार तो हमारी सोच बनाती है। जो मान लेता है वो हार जाता है और जो ठान लेता है वो जीत जाता है। तो दोस्तों, आज की कहानी आपको सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने की प्रेरणा देगी। तो चलिए आज की कहानी स्टार्ट करते हैं। चार दीपक आपस में बातें कर रहे थे, कुछ अपनी सुना रहे थे और कुछ दूसरों की सुन रहे थे। पहला दीपक बोला, मैं हमेशा बड़ा बनना चाहता था, सुंदर और आकर्षक घड़ा बनना चाहता था, पर क्या करूं, छोटा सा दीपक बनकर रह गया हूँ। दूसरा दीपक बोला, मैं भी अच्छी भव्य मूर्ति बनकर किसी अमीर के घर जाना चाहता था, मैं उनके घर के शोभा बढ़ाना चाहता था, पर क्या करूं, मुझे कुम्हार ने छोटा सा दीपक बनाकर रख दिया है। तीसरा दीपक बोला, मुझे बचपन से ही पैसों से बहुत प्यार था, काश मैं गुल्लक बनता तो हर समय पैसों से भरा रहता। चौथा दीपक चुपचाप उनकी बातें सुन रहा था। अपनी बारी आने पर वह मुस्कुराकर अत्यंत ही विनम्र स्वर से कहने लगा, मैं आप लोग को एक राज की बात बताना चाहता हूँ। कुछ उद्देश्य रखकर पूर्ण मेहनत से उसे हासिल करने के लिए प्रयास करना सही है, लेकिन यदि हम किसी कारणवश असफल हो भी गए तो भाग्य को कोसने में कोई समझदारी नहीं है। यदि हम एक जगह असफल हो भी जाते हैं तो हमारे लिए दूसरे द्वार खुले रहेंगे। जीवन में अवसरों की कमी नहीं है, एक गया तो दूसरा मिलेगा। समय समय पर सभी का महत्व होता है। अब यह सोचो कि दीपों का पर्व दीपावली आ रहा है, हमें सब लोग खरीदेंगे, हमें पूजा घर में एक विशेष स्थान मिलेगा, हम घर घर की शोभा बढ़ाएंगे। इसलिए दोस्तों, जहाँ भी रहो हर हाल में खुश रहो, द्वेष मिटाओ, खुद जलकर भी दूसरों को प्रकाश फैलाओ, नाचो गाओ, खुशी मनाओ, दीपावली मनाओ। भाग्य को कोसने से कोई लाभ नहीं। आप जिस स्थिति में हैं उसमें ही खुश रहकर सत्कर्म करें, सकारात्मक सोचें और यही हमारी प्रवृत्ति होनी चाहिए। तो दोस्तों, आज की कहानी हमें यह प्रेरणा देती है कि हमें कभी भी स्वयं को छोटा या बड़ा नहीं समझना चाहिए। जिस स्थिति में है वह कार्य ईमानदारी से करें और सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें।